से आठो मुद्वे पर हम दोगों ने लगातार मुव्मेंट किया, आंदोलन किया, रेली किया, घेराओ किया, विधान सभा का घेराओ किया, मुख्यमंत्री का घेराओ किया, राजपाल का घेराओ किया, कि आपको खतियान को ही अधार बनाना पड़ेगा 90 में मेरी नोकरी उसी अधार पर हुई थी खतियान को मैंने दिया, मेट्रिक पास किया, खतियान को दिया और मेरी नोकरी करमचारी में हो गई तो उस समय जितने लोग जहारखंड के लोग थे, जिसके पास खतियान था, उनी को नोकरी मिला था ये आदेश बिहार सरकार के दोबार आया था तो उसी को carry on करने के लिए उसी को forward करने के लिए ये 1932 का खतियान का concept डिवलब हुआ था कि जब ओ 1932 का खतियान के अधार पर था तो ये 1932 के खतियान के अधार पर क्यों नहीं होगा और वही perfect होगा उसके अलावे कई रास्ता हम लोगों ने सोचा सब में लूपोल्स था फॉल्ट था सब में चीदर होने का chances था अधिकतें परिशानी थी सब बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो भूमिहीन है जो यहां के हैं जो जहारखंडी मुल रूप से हैं चुकि यहां आदिवसी भी और सदान भी और सब लोग रहें तो सब कोई के पास लगवल लगभग जमीन अरो 1932 के पहले का कतियान है बहुत कम लोग ऐसे हैं इसके पास नहीं है पेतर टोली है, इमली टोली है, होटवासी है उनका गाओं को ही परिवर्तन कर देते हैं कोई बिदिया नगर बना देगा, कोई सिव नगर बना देगा उनकी आइडिटीटी को खतम करने का परियास मत करो हम खाना तो नहीं छिन रहे हैं उनसे लेकिन ये कह रहे हैं कि ये खाना मेरा है ये खाना मेरा है तुम अपना खाना को खाओ तो जहिर है कि जो दुसरों का खाना खाता है दुसरों का खून चूसता है तो उनको थोड़ा सा अपने मेहनत करने में तकलीफ लगेगा तो तकलीफ लग रहा है थोड़ी थोड़ी सर क्या केंद्र सरकार इसकी स्वकृति प्रदान करेगी हाँ करेगी मश्कार मैं हूं दिव्यारानी और आप देख रहे हैं जीन भारत और साथ में मौझूद हैं विधायक चम्रालिंडा जी सर आपका जीन भारत में स्वागत है सर मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि 1932 खत्यान पर आपकी पहली प्रक्रिया क्या होगी क्या आप इसके लिए हमन्सोरें जी को धन्यवाद देंगे श्योरली मुख्यमंत्री जी ने डेरिंग डिसीजन लिया है इस पर और वो शुक्रिया के पात रहें भी चुकि ये सब डिसीजन लेने में सारी कम्प्लिकेशन है बहुत ओब्जेक्शन रहा था मगर सबकी स्विक्रिती से या अपने मन से या अपने determination से उसने डिसीजन लिया है वो शुक्रिया के पात रहें जन्यमाद के पात रहें और इसमें सारा जहरकन प्रदेश के लिए एक बहतरी है एक सेफगाड है जहरकन प्रदेश को सेफरेट होने के लिए भी करने के पीछे डिमांड भी यही था और परपस भी यही था कि यह state अलग होगा तो यहां के लोगों को जो deprived हैं यहां के लोगों को नोकरी नहीं मिल रही है यहां के लोगों का अपनी जो सिस्टम बच नहीं रहा है, पलायन करते हैं, नोकरी नहीं है, सिख्षा नहीं है, तो स्टेट को सेपरेट करो, तो स्टेट सेपरेट करने की मांग तो 1950-52 से ही हो रही है, तो उसका परिनती अभी आया है सर मेरा दूसरा सवाल आपसे यह है, कि 18 नवंबर 2000 को मनजर कैसा था, जिसके लिए आपको सर यह जनकरांती छेडनी पड़ी थी? यह भावना पैदा हुआ था, जहारखंड सेपरेट का डिमान से ही हुआ था, यहां के लोगों को जोब से बंचीत होते थे, यहां पलायन लोग करते थे, गरीबी था, आदिवसी लोगों का पोपुलीशन यहां पर ज्यादा था, बट डेवलोपमेंट नहीं हो रहा था, इसलिए सेपरेट जहारखंड के रूप में डिमान किया था, 1950 से ही ऐसा मांग सुरू हो गया था, तो उसकी परिनेती थी जहारखंड इस्टेट होने के बाद, तो हम लो ने 15 नॉवंबर 2000 को स्टेट अलग होता है, तो 18 नॉवंबर 2000 को हम लोग बावुलाल जी मुख्यमंतरी थे, उनके सामने में प्रस्तूत किया और रेली करी, 18 नॉवंबर को रेली करी, 19 नॉवंबर को बावुलाल जी के पास हम लोग प्रस्तूत किया और बोले कि इस डिमा को लागू करना पड़ेगा इसलिए लागू करना पड़ेगा क्योंकि तभी हमारा जार्खन अलग होने का परपस पूरा होगा हम इस विशय में और चीजों को सोच रहे थे कि कौन सा ऐसा चीज होगा जो एक घेराबंदी करेगा जो इंफ्लक्स हो रहा है बाहरी चुकि हम ल यह चीजी बना वो कारो बना जमसित पूरा है बाहर से पब्लीक बहुत ज़्यादा आ गए थे तो यहां के लोग बंचीत होते जा रहे थे तो हम लोगों ने सोचा इसको कि कौन सा ऐसा चीज होगा कौन सा चीज ऐसा रखा जाएगा कौन सा क्रेटिरिया रखा जाएगा मे और सेपरेट कर दीजिए तो यहां के लोगों को फिर बिनफिट होगा बट फिर 1951 का जनगना भी अनफिट लगा क्योंकि ओ उचित नहीं था क्योंकि उस समय तक 1908 से ही लोगों का आगमन यहां प्रारंभ हो गया था और उनका वर्चस्व बन चुका था तो इसलिए मेरे दिमाग में तो यही आया कि कि खतियान ही सबसे बहत्तर होगा सर इसमें आपने एक चिज़ार कहा था कि अपने अपरू-चपरू गंगा पाद तो इसमें सर आप क्या बोलना चाहते हैं हाँ लोगों के दिल दिमाग में ऐसा था ये सोसक वर्ग हैं दिकू हैं चुकि 18 नौमर को हमसे पूछा भी गया दिकू आप किसको बोलते हैं प्रेस के द्वारा पूछा गया था 18 नौमर 2000 को जिस दिन हम लोगों ने रेली करके इस डिमांड को रखा था तो पूछा गया था कि पुरुष अपुरु गंगा पार कह रहे हैं कि इसको आप बोलते हैं इसा तो हमने यही बात कहा था कि देखिए ज्यादातर बाहरी लोग आये हैं तो सोसन अर्सोसक वर्ग के हैं ज्यादातर लोग तो इसलिए हम लोग चाहते हैं कि वे लोग जब आये हैं तो अब वो के लिए अपने बच्चों के लिए अपने परिवार के लिए आपने बेनेफिट किया फायदा लिया इसलिए हम लोगों ने कहा था अपरुच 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 फाइनलाईज करने के लिए क्या छीज बेहत्र होगा, खतियान ही बेहत्र होगा, क्योंकि ये रइट ईपरिकड़्स उनके पास ना होगा, अगर वो भीहार का है, अगर वो उडिशा का है, तो उनका पाचान वहाँ का, उनका जमीन का बना है उस इस्टेट में, इस तब इसी के दुवारा हम यहां के लोगों को प्योरली बेनेफिट पहुचा सकते हैं, और दूसरा कोई भी रास्ता होगा, उसमें छेद होगा, रास्ता बनेगा, और कई तरह की कन्फूजन आएगा उसमें और लोगों का आग मना जाएगा, तो इसलिए हम लोगों ने किलियर कट डिमांड रखा बाबुलाल जी से, रेली के माधियम से भी, और दो हजार दो में भी, दो हजार एक में भी, जब तक दो हजार तीन में डुमिशाइल की जो मूव्मेंट होती है तब तक, हम लोग इस मामले में, और भी था आदिवासियो के बिसे में सरना कोड देना होगा, C&T Act लागू करना होगा, दोगला आदिवासि को ठीक करना होगा, और भुरिया कमिटी को लागू करना होगा, छे हमारा डिमांड होता था, जब दो हजार से आदिवासि चातरसन, आठ जुलाई दो हजार को बना, उसके बाद से आठो पर हम लोगों ने लगातार मुवमेंट किया, आंदोलन किया, रेली किया, घहराओ किया, विदान सभा का घहराओ किया, मुख्यमंत्री का घहराओ किया, राजपाल का घहराओ किया, मौरबादी मैदान में रेली किया, तो इसकी परिन्यती आई है, और इसलिए हम लोग हैम भावना के मुताबिक यहां के लोगों के लिए ही वो मुख्यमंत्री बने थे यहां के लोगों के सपोर्ट के लिए ही मुख्यमंत्री बने थे उनके पिताजी जो सिबू सुरेन रहे उनके इंस्पिरेशन से यहां बने थे हम लोग भी इंस्पाइड रहे थे उनसे उसी के का कारण हम लोग मुभमेंट जार्खन बनने का जैसे ही पता चला कि अब जार्खन बनने वाला है। तब से ही हम लोगोंने जो मौभमेंट स्टार्ट किया, तो उसमें उन लोगों का इंस्परेशन जो हमारे पहले आंदोलन किये थे, रैलिया की थी, मांग रखी थी, जैपाल सिंग मुंडा के समय से भी फिर सिबू सोरेन जी आये, पिर कार्तिकुराओं जी भी आये, तो सभी लोगों का इंस्परेशन हम लोगों पर था, इसलिए हम लोगों ने आदिवासी छातरसंद का क्रियेशन किया, और क्रियेशन करके इन डिमांड के जैसे ही पहला मुख्यमंत्री बनते हैं, बावुलाल मरांडी जी, उसके सामने इन 6-7 मुद्दा को हम लोग रख करके, और इसमें बिसेस हम लोग फोकस किये, कि आपको खतियान को ही आधार बनाना पड़ेगा, क्योंकि मेरे दिमाग में ये चीज था, हम कई तरह का बिसल तो कोई भी सीख लेगा, और भासा सीखेगा, और वाद में उसमें फिर से इंट्री कर लेगा, संस्कृती को सीखते हैं, तो संस्कृती भी दिकत होगे, परेशानी होगे, वो भी किलियर कट नहीं होगा, हम लोग इतना जानते थे कि परते की स्टेट को उसका डोमिशाइल बनाने का राइट है, इसलिए हम लोगों ने बावुलाल जी से कहा कि ये बनाना है, आपको किसी भी स्टिति में करना है, तो नहीं बनाएंगे तो मूब्मेंट करेंगे, चका जाम करेंगे, रेली करेंगे, तो ये सब उनको कॉम्पेल किया, और अरन तता 2003 में कोट भी गय जहां तक मेटर गया, मगर ये हुआ और करना पड़ा इन सब चीज़ों को, तो हम लोग हमारे दिमाग में बिशेश तोर से एक विचार उसको भी हम लोगों ने रखा जो हमारे जान करी थी, उनी सो बेरासी में बिहार सरकार ने जारखन को इस पार्ट को ख्याल में रखते खतियान को अधार लो और उसी अधार पर वहां के लोगों को नोकरी दो, तो हमें पता था उस चीज़ को, क्योंकि 90 में मेरी नोकरी उसी अधार पर हुई थी, खतियान को मैंने दिया, मेट्रिक पास किया, खतियान को दिया और मेरी नोकरी करमचारी में हो गई, तो उस समय जितने लोग जहारखंड के लोग थे, जिसके पास खतियान था, उनी को नोकरी मिला था, ये आदेश बिहार सरकार के दुआरा आया था, तो उसी को केरियोन करने के लिए, उसी को फरवट करने के लिए, ये 1932 का खतियान का concept डिवलप हुआ था, कि जब ओ 1932 का खतियान के सांसेस था, अधिकत हैं परिशानी थी सब में, इस दौरान मैं पूछना चाहती हूँ कि जहारखंड के वो महीनों का क्या होगा इसके बाद, देखियो इसमें सेपरेशन का भावना उत्पन हो रहा है, सेपरेट करना है, जाईरे पहली बात तो जिसकी जमीन नहीं थी, वो जहारखंडी नहीं होंगे, कई लोग आ गए हैं उसमें, तो अब रह गया कि जिसके पास जमीन नहीं है, वो बाहर के हैं या यहां के हैं, उसको क्लियर करना, तो उसको क्लियर करने के लिए, suppose that, बहुत कम लोग ऐसे होंगे, जो भूमिहीन है, जो यहां के हैं, जो जहारख नहीं है, तो वैसे लोगों को लास्ट टाइम में, ग्राम सभा आइडिंटीफाई करेगी, ऐसा एक प्राधान बना था, और ऐसा नहीं है, कि जो लोग यहां के हैं, भूमिहीन है, उनको आइडिंटीफाई करने के लिए, कोई रास्ता नहीं है, बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिने ये बहुत कम लोग हैं, तो उसमें आसानी होगी, इजी होगी, ग्राम सभा कर सकते हैं, मुख्या कर सकते हैं, पहान कर सकते हैं, वहां के गाओं के जो प्रमुख बेखती हैं, वो लोग रेकोमेंड कर सकते हैं, उसको जाच कर सकते हैं, सीयो जाच कर सकते हैं, वहां क कम संख्या में ऐसे हैं, इसलिए बहुत बड़े परिशानी नहीं होगे, जैसा कि लोग कह रहे हैं कि नहीं, उसको परिशानी होगे, तो ओलोग, I think, वे लोग के फेबर में कह रहे हैं, जो actually बाहर से इल्फलक्स हो के आये हैं, उनको फेबर में कह रहे हैं, यहां के लोगों क सकता है उसको कि कौन थे कौन नहीं थे अब आदिवासियों के बहुत चहीते विधायक हैं लेकिन बीहारी इसका विरोध कर रहे हैं कि हम जहारखन को जला देंगे या फिर हेमन जी जो करना चाहते वो नहीं करने देंगे या फिर इसके बारे में से अब क्या कहना चाहते हैं नहीं देखिए जाहिर है कि जिस बेक्ति को उससे बाहर निकलना होगा तो वो बिरोध करेंगे ही करेंगे तो यह इस बार आइधिंक की नहीं होगा क्योंकि जहां-जहां बिरोधावास पिछला बार हुआ था देसे हाई कोट ने कहा था हाई कोट ने ये नहीं कहा था कि 1932 का खतियान सही नहीं है उसने सिर्फ ये कहा था कि कई जगha कहीं 1956 में है कहीं Paris 1909 में है कहींपर 1909 में है कहीं पर 1922 में है तो इसको आप किसे सामज अस्य करेंगे तो मान्य मुख्यमंत्री जी इस बार सक्षम होंगे उनको जबाब देने के लिए उनको बताने के लिए कोर्ट को भी बताने के लिए या केंदर को भी बताने के लिए कि हम इसको इस तरह से सामझ जैसे करेंगे तो इसलिए उनको बिरोध करने से कुछ फने वाला है नहीं और उनको बहुत कम संख्या में हैं और होगा नहीं कुछ-कुछ टाउन में हैं, धनबाद में हैं, जमसितपूर में हैं, राची में हैं तो वे लोग ही बिरोध कर रहे हैं और कुछ लोग कर रहे हैं बाकि सब भीहार के लोगों को भी ये पता है, कि इनका राइट है, उनका हक है, उनको होना चाहिए. हमको तकलीफ है, हमको तो विज़त कर तकलीफ है. चुक कि जब हम लोग उस समय के बाद से यहां कुछ आने लगे, तो यहां की इतिहास को ही मिटाने का कुछ लोगों ने प्रियास किया तो हम लोग उसको बहुत कटरता से उनका condemn करते हैं जैसे हमारे तरफ में कोई गाउं है तेतर टोली है, इमली टोली है, होटवासी है उनका गाउं को ही परिवर्तन कर देते है कोई विद्या नगर बना देगा कोई सीव नगर बना देगा उनकी आइडिटीटी को खतम करने का परियास मत करो और इसके लिए 1932 का खतियान ही इफेक्टिव होगा और वही बचाएगा उसको और यहां का स्टेटस को भी बचाएगा वो क्योंकि धीरे पोपुलेशन आएगा तो यहां का पोलिटिकल सिनारियो यहां का सोसल सिनारियो सारा कुछ में परिवर्तन आएगा इसलिए डेफिनिटली यह सबसे सठीक है और बेहत्तर है और ऐसे लोगों का बिरोध करना कहां बिरोध करेगा वो बिरुद करेगा, कितना बिरुद करेगा, क्या करेगा, बोलने से तो क्या होता है, नथिंग, कुछ नहीं हो पाएगा, ना इंसीडियूर में डालना है, डला जाएगा, कोट जाएगा, कोट भी क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये तो हर स्टेट का fundamental right है, उसको करने का right है, समिधानिक अधिकार है, उसको करना है, आप मेटर को कह सकते हैं, कि ये होगा, गलत ये होगा, गलत ये गलत होगा, मगर उस मेटर को फिर से solution बना करके, बेहतर करके, और उसको present किया जा सकता है, उसके बाद वो protest नहीं कर सकता है, उसके बाद विरुद भी नहीं कर सकता है वो इसलिए इस बार हम लोगों को पुरा यकीन है कि ये फाइनलाइज होगा और किलियर होने के बार जब इसका विधान आ जाएगा विधान सभा में होकर के फिर नाइंसीडूल में चला जाएगा या कोर्ट से या अन्य तरीके से जो भी रास्ते हैं जिसमें बिधन ता का चांसे से सब ठीक ठाक होगा क्योंकि कानून समिधान आपके और इस्टेट के फेवर में है नियाद डिपेंड करता है कि कराने वाले के डिटर्मिनेशन पर तो इस बार कराने वाले का डिटर्मिनेशन है तो शियर होगा हमको लगता है पिछला बार कुछ मिस्टेक हो गई थी और इस मिस्टेक सही परिशानी हुई थी इस बार सब कुछ तयारी के साथ होना है इसलिए कितने भी बाहरी लोग चिला रहे हैं तो उनको तोड़ा सा अपने मेहनत करने में तकलीफ लगेगा तो तकलीफ लग रहा है थोड़ी-थोड़ी लगने दीजिए उसको उन लोगों को जो लोग का रहे हैं तो वह चोटे संक्याम हैं वह लोग सर क्या केंदर सरकार इसकी स्वकृति प्रदान करेगी? हाँ करेगी क्योंकि बहुत सारे बिसे हैं जो स्टेट केंदर को नाइन सीडूल में डालने के लिए रिक्वेस्ट किया लैंड पे बिसेस कर और ये एरिया एक स्पेसल एरिया है इसलिए इसको नाइन सीडूल में डालने के लिए केंदर सरकार जरूर अगर सारीत होगी क्योंकि इन फेवर ओफ कानून और समिधान इसमें उसको सपोर्ट करेगी क्योंकि ये एक डिफ्राइब स्टेट रहा है सीडूल एरिया का स्टेट रहा है गरीब स्टेट रहा है तो उसका प्रोटेक्शन के लिए केंदर सरकार की नाइन सीडूल भारत का समिधान का नाइन सीडूल उसी के लिए बना है जैसे सुरुवात के समय में जब भारत देश अजाद हुआ उसके बाद हर स्टेट ने करीब-करीब नाइन सीडूल में डालने के लिए अपनी लेंड का कानून बनाया और नाइन सीडूल में डला दिया अपनी क्रिशी का कानून बनाया और नाइन सीडूल में बना दिया तो ये जो कानून है ये जो एक्ट बना है अभी या 1932 का खतियान का मामला होगा वो भी similar उसी तरह का favorable act है जिसके कारण केंदर सरकार उसको स्विकृति प्रदान करेगी और 9CIDUL में डालने के बाद फिर कोट में वो नहीं जा पाएगा तो कोट में नहीं जा पाएगा तो ensure and certain हो जाएगा इस वाद continue हो जाएगा ये I think इस पर कोई अर्चन आना नहीं चाहिए दिकते नहीं आएगी और हमें लगता है कोट से भी ये दिकते नहीं आएगी परिशानी नहीं आएगी बस जिर्फ इतना ही कहना है कि हमको क्यों जरूरत है क्यों इसको लगाने का जरूरत है इस तर्क को परदान कर देना है पिछला बार ये तर्क दिया नहीं गिया या किया नहीं गिया या हम जो जानते थे वो समझते थे चुकि हम लोगों तो आंदोलन के रूप में थे हम लोग सड़क में उतरते थे कोट कछेरी में क्या हुआ इस लोगों के द्वारा तर्क दिया गया, जब हमको तब पता चला कि यह तर्क दिया नहीं गया, क्योंकि वो ब्यक्ति से जो वकील आये थे, वो देली से आये थे, तो देली वाले ब्यक्ति नहीं जान पाएंगे कि जहारखंड में इस्तिती क्या है, जहारखंड की लोगों क दिया जाएगा ओतर्क नहीं दे पाए इस बार तर्क दिया जाएगा और इस बार हेंन सोरिन है तो सारा तर्क देंगे और ओतर को काटनी सकते हैं सजी अन भारत को अपना कीमती वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप। जी शुक्रिया, आप लोगों को भी शुक्रिया अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दवाना ना भूले